Hello dear student, स्वागत है आप सभी का Lucknow Gurukul पर एक बार फिर से। हम लोग आज sociology paper 4 Indian society के आगे के एमसीक्यूज़ देखेंगे। आप लोगों का एग्जाम है, ठीक है, बहुत ही जल्द। तो जल्द से जल्द जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हो सकते हैं, लगभग 20 प्लस क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो हिंदी इंग्लिश दोनों में है। पहला क्वेश्चन है आपका, भारत में क्षेत्रीय संतुलन के लिए निम्नांकित में से कौन सी दशा उत्तरदायी है? ठीक है, ऑप्शन है आपके पास खनिज पदार्थों की भिन्नता, प्रति व्यक्ति आय में भिन्नता, सत्तारूढ़ राजनीतिक दल के स्वार्थ या फिर संजातीय विभिन्नताएँ। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, सत्ता सत्तारूढ़ राजनीतिक दल के स्वार्थ, ठीक है। Which of the following conditions is responsible for regional imbalance in India? Option number C, interest of the ruling political party is the right answer. एक काम करते हैं, केवल हम राइट आंसर ही देखते हैं, ठीक है, क्योंकि टाइम भी बहुत कम बचा हुआ है। अगला है कि भारत का नया संविधान लागू हुआ, कब लागू हुआ? आपको पता है कि सन 1950 से, ठीक है, 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। New constitution of India came into force in, uh, since 1950। अगला है कि संजातीय भिन्नताएँ तब क्षेत्रीय विविधताओं में वृद्धि करने लगती हैं जब, कब करती हैं? जब ऑप्शन नंबर बी, अल्पसंख्यक वर्ग सत्तारूढ़ दल को अपना समर्थन देते हैं। मतलब कोई भी पार्टी अगर सत्ता में है और अल्पसंख्यक यानी कि ऐसा समुदाय जिसकी संख्या कम है, जिसकी पॉपुलेशन कम है, जब वो अपना उस सत्ता दल को, सत्तारूढ़ दल को अपना समर्थन देता है, तो यहाँ पर जो संजातीय विभिन्नताएँ हैं, क्षेत्रीय विविधताएँ होती हैं, उसमें वृद्धि होती है। Ethnic, ethnic variation tends to increase the regional variations when, when the minority class extends its supports to the ruling party. Option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं कि भारत के निम्नांकित राज्यों में से किस राज्य में जनजातीय जनसंख्या का प्रतिशत यहाँ पर सबसे अधिक है? Which of the following states of the India has India has the highest percentage of tribal population? ठीक है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश, इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर होगा, क्योंकि परसेंटेज की बात कर रहा है। Option number C is right answer. Next question है कि भारत के किस क्षेत्र की जनसंख्या में जनजातीय जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है? वो राज्य कह रहा था, यहाँ पे क्षेत्र की बात हो रही है। Which region of India has the highest percentage of tribal population in its population? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा जो पूर्वोत्तर भारत है, जो आपका नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, यहाँ पर आपको जो जनसंख्या है जनजातियों की, ट्राइबल पॉपुलेशन, वो ज़्यादा मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि निम्नांकित में से कौन सी एक दशा भारत में केंद्र और राज्य सरकारों के बीच तनाव का कारण नहीं है? Which of the one following, which of the following conditions is not a cause of tension between Indian central and state governments in India?
तो यहाँ पर क्या नहीं हो सकती है? ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा के माध्यम का निर्धारण। यहाँ पर ये केंद्र और राज्य के बीच तनाव का कारण नहीं है। अगर आप राज्यपालों की नियुक्ति देखोगे तो यहाँ पर हो सकता है कि सेंट्रल में कोई और गवर्नमेंट हो, स्टेट में कोई और गवर्नमेंट हो, तो यहाँ पे क्लैश हो सकता है। राज्य और केंद्र का जो अनुदान होता है, जो अनुदान प्राप्त होता है, उसमें भी लड़ाई हो सकती है, क्लैश हो सकता है। और शासन की व्यवस्था में जब केंद्र का हस्तक्षेप होता है, अब आप किसी के मामले में हस्तक्षेप करोगे तो वहाँ पे भी क्लैश होगा। तो शिक्षा के माध्यम का जो निर्धारण होता है, यही एक ऐसा स्वैच्छिक आप कह सकते हैं कि माध्यम है जहाँ पे केंद्र और राज्य के बीच तनाव उत्पन्न नहीं होता है, टेंशन नहीं होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है determination of medium of instructions is the right answer, option number B. आगे बढ़ते हैं कि किस आयोग के द्वारा क्षेत्रीय विभिन्नताओं के तथा स्वायत्तता के संदर्भ में केंद्र सरकार को विभिन्न सिफारिशें यहाँ पर दी गई हैं। Which commission give various recommendations to the central government regarding regional differences and autonomy? The right answer is option number D, uh, सरकारी, सरकारिया आयोग। ठीक है, सरकारिया आयोग। अगला क्वेश्चन है कि भारत में आर्थिक और सांस्कृतिक भिन्नताओं में से उत्पन्न होने वाला एक प्रमुख मुद्दा क्या है? ठीक है, a major issue, uh, arising out of economic and cultural differences in India is, वो है आपका क्षेत्रीय पहचान का मुद्दा, यानी the issues of regional identity. अगला है कि क्षेत्रीय असमानताओं की समस्या निम्नलिखित में से किस समाज से सबसे अधिक संबंधित है? The problem of regional inequalities is more related to which of the following societies. ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या देखते हो कि, अ, किससे है? विकसित समाज से तो हो गए नहीं, ठीक है, अविकासशील समाज से तो होगी नहीं, तो अविकसित जो विक-, जो समाज अंडर डेवलप्ड है वहाँ पे समस्याएँ ज़्यादा होती हैं। अगला है कि एक भिन्न भाषा, संस्कृति, निवास क्षेत्र तथा आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर समुदाय को कहा जाता है। A community with a distinct language, culture, habitat, habitat and economically independent community is called, क्या कहा जाता है? जनजाति। ठीक है, ट्राइबल, ट्राइब्स जिन्हें हम लोग कहते हैं। अगला है कि संबंधित प्रदेश के राज्यपाल की सलाह पर जनजातियों की सूची में किसी नए नाम को जोड़ने या पृथक करने का अधिकार किसका है? ठीक है, तो who has the right to add or exclude any new name in the list of tribes on the advice of the governor of the concerned state? The right answer is president, राष्ट्रपति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से किसने जनजातियों को पिछड़े हिंदू के नाम से पुकारा है? Who among the following referred to the tribes as backward Hindus? The right answer is option number C, Ghurye. Ghurye ने यहाँ पर बैकवर्ड हिंदूज को पुकारा है। ठीक है, नेक्स्ट है कि निम्नांकित में से जनजातियों को किस एक नाम से संबोधित किए नहीं कि, नहीं किया जाता है। ठीक है, which of the following tribes is not addressed by which one name, किससे एड्रेस नहीं करते हैं? तो नॉन रेसिडेंट, अनिवासी के नाम से हम नहीं करते हैं। उन्हें आदिवासी भी कहते हैं, वन्य भी कहते हैं, आदिम जाति भी कहा जाता है। अगला है कि वर्ष, अ, वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर भारत की जनसंख्या जातियों का लगभग कितने प्रतिशत थी? On the basis of 2011 census, the percentage of tribals in the population of India was option number C about 8.60%, लगभग 8.60%। अगला है कि जनजातियों के बारे में निम्नांकित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? Which one of the following statements, statement, statements about tribes is not correct? अ, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, जनजाति बहिर्वा-, बहि-, बहिर्विवाही होते हैं। ट्राइब्स और एक्सोगैमस, ये आपका ऑप्शन, क्योंकि वो बहिर्विवाही नहीं होते हैं, क्योंकि जनजातियों में, जनजातियों में जो शादियाँ होती हैं वो उन्हीं के अंतर्गत होती हैं। आप नहीं देखोगे कि कोई जनजाति समुदाय का किसी बाहरी समुदाय से यहाँ पे शादी कर रहा है, बहिर्विवाही नहीं, ठीक है, बहिर्विवाही होती हैं, ये गलत है, इस वजह से ये सही है आंसर। भारत के निम्नांकित राज्यों में किस राज्य की जनसंख्या में जनजातियों का प्रतिशत सबसे अधिक है? Which state has the lowest percentage of tribals in its population among the following states of India? तो इसका आंसर होगा, कह रहा है कि भारत के निम्नांकित राज्यों में किस राज्य की जनसंख्या में जनजातियों का प्रतिशत सबसे कम है? उत्तर प्रदेश में तो है ज़्यादा, बिहार में भी है, कर्नाटक, हरियाणा ही होगा, ठीक है, हरियाणा ही होगा, 100% हरियाणा होगा, क्योंकि बिहार में, उत्तर प्रदेश में भी, बिहार में, कर्नाटक में भी है, ठीक है, तो हरियाणा इसका राइट आंसर है। अगला है कि भारत में सर्वाधिक जनजाति जनसंख्या वाले पहले तीन राज्यों में किसका स्थान है, मतलब पहला दूसरा किसका स्थान है, ठीक है, तो यहाँ पर option number B, option number B, एक second, Chhattisgarh, Maharashtra, Madhya Pradesh, Madhya Pradesh, Maharashtra, Odisha, hmm, option number B इसका राइट आंसर है, ठीक है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और ओडिशा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, यहाँ पे आपको जनजाति जो है वो क्रम से मिलेंगी, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। अगला है, अगला है कि निम्नांकित में से कौन सी एक जनजाति शिकार तथा खाद्य पदार्थों के संग्रह वाली जनजाति है? Which of the following tribes is a hunting and, and, uh, food gathering tribe? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर सी खरिया जो है वो इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है कि जनजातियों पर बाहरी समूह के प्रभाव को रोककर उनकी परंपरागत संस्कृति को मजबूत करने की प्रक्रिया को निम्नांकित में से किस नाम से संबोधित किया जाता है? The process of strengthening the traditional culture and tribals and preventing by preventing the influence of, uh, external groups is called by which of the following names? तो इसको कहा जाता है पुनर्जातीयकरण।
रीडिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्टिजेशन रीडिस्ट्रिक्टिजेशन ठीक है। अगला है, निम्नांकित में से किस एक लेखक ने जनजाति पार्क जनजाति पार्क को विकसित करने का सुझाव दिया, समस्याओं के निराकरण के लिए एक राष्ट्रीय उपवन को मतलब विकसित करने का सुझाव दिया है। Which of the following which of the following author suggested the develop of a tribal park तो यहाँ पर एल्विन ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, एल्विन ने दिया है, ठीक है। आगे है आगे है अच्छा क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से संविधान के किस अनुच्छेद में विधानसभाओं में स्थान सुरक्षित किए गए हैं? और ये थोड़ा उस क्वेश्चन थोड़ा मतलब घूम फिर के आ गया है, मतलब थोड़ा टाइपिंग में दिक्कत हुआ है। निम्नांकित में से संविधान के किस अनुच्छेद में विधानसभाओं के लिए जो जनजातियों का, अनुसूचित जनजातियों के लिए जो स्थान है लोकसभा और राज्यों में वो सुरक्षित किए गए हैं। Which of the following articles of the constitution, मतलब अगर आप कहें कि किस अनुच्छेद के माध्यम से अनुसूचित जनजातियों को लोकसभा राज्यसभा में स्थान सुरक्षित किए गए हैं, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी आर्टिकल 334, 334 के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति अत्याचारों की रोकथाम कानून किस वर्ष लागू हुआ? In which year did the scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act came into force, came into force in India? ये आपका आया है, एक कब आया है, नाइनटीन नाइनटी फिफ्टी सिक्स में तो नहीं है, नाइन ऑप्शन नंबर बी और सी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, 2001 भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी ही राइट होगा। एक सेकेंड चेक करने दीजिए। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर है, ठीक है। तो कहीं कहीं पे मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि मेरा कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं रहता है, ठीक, जो पढ़े हैं वही हम आपको पढ़ाते हैं, ठीक है। केंद्र सरकार द्वारा खुली प्रतियोगिता से होने वाली नियुक्तियों में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितने प्रतिशत का स्थान यहाँ पर सुरक्षित किया गया है? What percentage seats have been reserved for the scheduled tribes in the appointments appointments uh, conducted by the central government through the open open competition? ठीक है, इसका राइट आंसर होगा 7.5%। Option number C is right answer. तो ये क्वेश्चन रहे जो कि आई होप काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, एक बार इन्हें देख लीजिएगा, जनजातियों से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। तो all the best to all of you, thank you so much.